हेलो स्टूडेंट्स, अब तक के हम C Programming के कोर्स में तीन वीडियो कवर कर चुके हैं चैप्टर वन की, और ये हमारी चौथी वीडियो है जिसमें हम देखेंगे कि C Programming में लाइब्रेरी और आईडीई क्या होती है और फिर उस आईडीई को कैसे आपको अपने प्रोग्रामिंग के लिए अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है, और एक लास्ट में हम एक प्रोग्राम भी बना के देखेंगे जिसमें हम एक बेसिक स्ट्रक्चर देखेंगे C Programming का क्या होता है। ठीक है, तो आज की वीडियो में हमें ये सब करना है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि लाइब्रेरी और आईडीई C Programming में क्या होती है। तो जो लाइब्रेरी होती है, लाइब्रेरी के अंदर क्या होते हैं, प्री डिफाइंड वेरिएबल्स और कुछ फंक्शंस होते हैं जो हमारे सी प्रोग्राम में एक फंक्शनैलिटी ऐड करने का काम करते हैं। अब जैसे कि उसमें कुछ चीज़ें पहले से ही डिफाइन रहती हैं, बस हमें उनको अपने प्रोग्राम में इंक्लूड करना होता है जिससे हम और आसानी से अपने सी प्रोग्राम को डेवलप कर सकें। ठीक है, तो ये जो लाइब्रेरी होती है ये कई सारे पार्ट में डिवाइडेड रहती है। जैसे कि एक जैसे फंक्शन, एक जैसे वेरिएबल एक जगह पे स्टोर करके रखे जाते हैं। तो जो उनका ग्रुप बनता है जहाँ पर हम उन्हें एक जगह स्टोर करके रखते हैं, उन्हें हम हेडर फाइल बोलते हैं। तो जो लाइब्रेरी के अंदर जितने भी फंक्शन होते हैं, जितने भी वेरिएबल होते हैं, एक जैसे टाइप के वेरिएबल एक हेडर फाइल में, एक जैसे टाइप के वेरिएबल और फंक्शन एक एक हेडर फाइल में मिलेंगे। ठीक है, तो जो हेडर फाइल होता है वो ग्रुप होता है रिलेटेड वेरिएबल एंड फंक्शंस का। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा लाइब्रेरी क्या होती है, हेडर फाइल क्या होती है। अब हम देखते हैं कि कुछ हेडर फाइल, कौन-कौन सी हेडर फाइल हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं अपने सी प्रोग्राम के अंदर। तो जो सी लाइब्रेरी होती है उसके अंदर कई सारे जो हैं हेडर फाइल्स होती हैं। जैसे कि पहली header file S T D I O dot H है, इसकी फुल फॉर्म है standard input output header file. ठीक है, तो यानी कि इस हेडर फाइल में जो भी फंक्शन हमें मिलेंगे वो इनपुट और आउटपुट से रिलेटेड होंगे। जैसे कि आउटपुट के लिए प्रिंटफ होता है, इनपुट के लिए स्कैनएफ होता है। इसके बाद ऐसे ही कॉनियो डॉट एच है, कंसोल इनपुट आउटपुट, यानी कि जो हम कंसोल पर आउटपुट दिखाएँगे उसको जो है हमें क्लियर करने के लिए क्लियर एस सी आर और इनपुट लेने के लिए गेट सी एच होता है। स्ट्रिंग के रिलेटेड अगर हम वर्क करना चाहते हैं तो स्ट्रिंग की हेडर फाइल का हम यूज़ करते हैं, जैसे कि स्ट्रिंग की लेंथ पता करना, स्ट्रिंग को रिवर्स करना, ये सारी चीज़ें। इसके बाद ग्राफिक्स, जैसे कि हम रेक्टेंगल बनाना चाहते हैं, सर्कल बनाना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें अगर हम करना चाहते हैं तो ग्राफिक्स डॉट एच का हम यूज़ करेंगे। मैथ की चीज़ें करना चाहते हैं, जैसे कि हम पावर निकालना चाहते हैं, रैंडम वैल्यू जनरेट करना चाहते हैं, तो उसके लिए हम मैथ की लाइब्रेरी का यूज़ करेंगे। इसके बाद अगर हम अपने सिस्टम के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो डॉस डॉट एच यानी कि disk operating system header file हम यूज़ करेंगे। जैसे हम अपने सिस्टम की डेट पता करना चाहते हैं, टाइम पता करना चाहते हैं, जिसका यूज़ करके हम प्रोग्राम बनाना चाहते हैं, तो हम उस इंफॉर्मेशन को कैसे लेंगे, DOS dot H header file की मदद से लेंगे। तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं, केवल इतनी ही हेडर फाइल नहीं होती हैं, ये हेडर फाइल यूज़ करने को मिलती हैं, यानी कि इनका यूज़ देखा जाएगा, हम अपने इस कोर्स के अंदर देखेंगे क्या क्या इनके यूज़ हैं, तो आपको इसलिए मैंने यहाँ पे बता दिया। वैसे और इससे ज़्यादा भी हेडर फाइल्स अवेलेबल हैं। अब जैसे कि आईडीई आता है, लाइब्रेरी तो हमने डिस्कस कर लिया, आईडीई क्या होता है? आईडीई की सबसे पहले तो आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। इसको जो है हम जनरली क्या करते हैं, एक जब हम कोई भी सी प्रोग्राम या कोई भी लैंग्वेज का अगर हमें प्रोग्राम बनाना है तो उसके लिए हमें एनवायरनमेंट सेटअप करना पड़ता है, जो कि इस चैप्टर वन का नाम भी है। चैप्टर वन का नाम क्या है? इंट्रोडक्शन एंड एनवायरनमेंट सेटअप। तो इंट्रोडक्शन तो अब हमने कर लिया, अब ज़रूरत है कि हम सी प्रोग्राम को अपने कंप्यूटर में लिख सकें, प्रैक्टिस कर सकें। उसके लिए हमें क्या करना होगा, एक सेटअप करना होगा, क्योंकि जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में ये सेटअप आता नहीं है कि आप अपने आप सी प्रोग्राम बना लें और उसे एग्जीक्यूट कर लें। उसके लिए कुछ चीज़ें आपको डाउनलोड करनी पड़ेंगी, कुछ सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने पड़ेंगे, कंपाइलर डाउनलोड करना पड़ेगा, तो यानी आपको एक सेटअप तैयार करना होगा। तो उसमें जो एक आईडीई भी आपको डाउनलोड करनी होती है। आईडीई क्या है? एक डुप्लीकेट एनवायरनमेंट होता है जिस पे आप आसानी से क्या कर सकते हैं, एक ही जगह पे सारा काम कर सकते हैं, यानी कि अपने प्रोग्राम को कंपाइल भी कर सकते हैं, रन भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं, आउटपुट भी दे सकते हैं, यानी कि सारी चीज़ें एक ही जगह पर आपको करने को मिल जाती हैं, अलग-अलग आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये आईडीई का फ़ायदा होता है। वैसे अगर आप करना चाहेंगे तो अलग-अलग चीज़ें आपको ट्राई करनी पड़ेंगी, जैसे कंपाइल करने के लिए आप कंपाइलर डाउनलोड करेंगे, फिर एडिट करने के लिए एडिटर डाउनलोड करेंगे, तो इस तरीके से आपको फिर अलग-अलग सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने पड़ते हैं। बट अगर आप आईडीई डाउनलोड कर लेते हैं तो एक ही सॉफ्टवेयर में आपका सारा काम हो जाता है, ठीक है। तो ये होता है आईडीई। और हम देखेंगे हम अपने जो है सी Programming कोर्स में कौन सी आईडीई यूज़ करने वाले हैं। उससे पहले हम देख लेते हैं कि स्ट्रक्चर क्या होता है एक सी प्रोग्राम का। सी प्रोग्राम का जो कंप्लीट स्ट्रक्चर है वो इस वे में होता है, यानी कि सबसे पहले हम डॉक्यूमेंट सेक्शन लिखते हैं, फिर प्री प्रोसेसर डिफाइन करते हैं, फिर लिंक सेक्शन में आते हैं, फिर डेफिनेशन सेक्शन में लिखते हैं, ग्लोबल सेक्शन लिखते हैं, फिर हमारा मेन फंक्शन आता है और फिर सब प्रोग्राम्स आते हैं। तो अब इसमें चीज़ें समझ लेते हैं, डॉक्यूमेंट सेक्शन क्या होता है, प्री प्रोसेसर क्या होता है, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं और इसमें हमें क्या-क्या चीज़ें लिखनी पड़ेंगी, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे समझ लेते हैं। जैसे कि डॉक्यूमेंट सेक्शन में क्या होता है, डॉक्यूमेंट सेक्शन में हम बताते हैं कि इस प्रोग्राम को लिखा किसने है, इस प्रोग्राम का पर्पज़ क्या है, इस प्रोग्राम में कितने इनपुट लगे हैं, कितने आउटपुट लगे हैं, यानी कि अपने प्रोग्राम के बारे में इंफॉर्मेशन देना, डिटेल्स देना, ये डॉक्यूमेंट सेक्शन का काम होता है। यानी डॉक्यूमेंट सेक्शन में हम ये सारा काम करते हैं।
इसके बाद आता है pre processor directives. Pre processor यानी कि जैसे कि हमारी लाइब्रेरी है, हेडर फाइल्स हैं, अब हमें उनको अपने कम, अपने प्रोग्राम में जोड़ना है, तो अब हमने अपने प्रोग्राम में ऐड करना है, तो हम क्या करेंगे, एक प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव का यूज़ करते हैं जो कि सिंबल हैज़ होता है। हैज़ लगा के हम उनको क्या करते हैं, अपने प्रोग्राम में इंक्लूड कर लेते हैं, ताकि हम उनके फंक्शंस, उनकी फंक्शनैलिटी, उनके वेरिएबल्स यानी उनके जो प्री डिफाइंड चीज़ें हैं उनको हम यूज़ कर पाएँ। तो ये जो हम जहाँ पे भी लिखते हैं उसको बोलते हैं प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स। इसके बाद आता है लिंक सेक्शन। लिंक सेक्शन होता है जो भी हमने फंक्शन वगैरह अपने लाइब्रेरी से लिए हैं उनको हम अपने प्रोग्राम से लिंक कर पाएँ, तो उसके लिए हम लिंक सेक्शन का यूज़ करते हैं। इसके बाद आता है डेफिनेशन सेक्शन। डेफिनेशन सेक्शन में हम कांस्टेंट सिंबल्स जो होते हैं हमारे प्रोग्राम में उनको डिफाइन करते हैं, जिनको हम पूरे प्रोग्राम में कांस्टेंट रखना चाहते हैं उनको डिफाइन करने का काम होता है डेफिनेशन सेक्शन में। इसके बाद आता है global declaration section. Global declaration section में हम global variables, global functions use करते हैं। ग्लोबल का मतलब होता है कि ऐसे वेरिएबल या ऐसे फंक्शन जिनका हम अपने प्रोग्राम में कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, कहीं से भी उन्हें एक्सेस किया जा सकता है, उसको बोलते हैं हम ग्लोबल डिक्लेरेशन सेक्शन। इसके बाद आते हैं फंक्शन। फंक्शन हमारा मेन है क्योंकि C Programming एक फंक्शन ओरिएंटेड Programming है, यानी कि उसमें आप बिना फंक्शन के प्रोग्राम तो लिख ही नहीं सकते हैं। तो ये फंक्शन होता है। फंक्शन क्या होता है, कोड का जो है एक ब्लॉक होता है, यानी कि जितने भी इंस्ट्रक्शन है उनको अगर हम एक जगह ब्लॉक में लिख दें तो उसको हम फंक्शन बोलेंगे, और वो ब्लॉक जो है आपका करली ब्रेसेस से स्टार्ट होता है और करली ब्रेसेस से ही बंद होता है। ठीक है, तो ये आपके प्रोग्राम में फंक्शंस कहलाते हैं। और फंक्शंस क्या होते हैं, एक पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करने के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं। इसके बाद अब उसमें से एक फंक्शन जो है हमारे सी प्रोग्राम में मेन होता है, यानी कि उसका नाम भी मेन है, मेन फंक्शन, और इसका काम भी मेन है। यानी कि अगर आप एक सी प्रोग्राम लिख रहे हैं तो उसमें मेन फंक्शन होना बहुत मैंडेटरी होता है। विदाउट मेन फंक्शन जो है आपका सी प्रोग्राम रन ही नहीं करेगा। ठीक है, तो मेन फंक्शन में दो चीज़ें होती हैं, एक डिक्लेरेशन पार्ट होता है, एक एग्जीक्यूटेबल पार्ट होता है। डिक्लेरेशन पार्ट यानी कि फंक्शन के अंदर अगर हम कोई वेरिएबल डिफाइन कर रहे हैं, वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हैं, तो उसको बोलेंगे डिक्लेरेशन पार्ट। और उसी फंक्शन के अंदर हम अगर कोई ऐसी स्टेटमेंट लिख रहे हैं जो एग्जीक्यूट होके हमें आउटपुट के फॉर्म में दिखाई देगी तो उसको बोलेंगे एग्जीक्यूटेबल पार्ट। अब यहाँ पर मैंने स्टेटमेंट वर्ड यूज़ किया, तो स्टेटमेंट वर्ड क्या होता है उसको भी अभी हम देखेंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं सब प्रोग्राम। सब प्रोग्राम में क्या होता है, सब प्रोग्राम हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं जब मैंने अभी आपको प्रोसीजर ओरिएंटेड Programming बताई थी। सब प्रोग्राम यानी कि फंक्शंस ही होते हैं जिनको हम क्या करते हैं, अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए, रीडेबिलिटी बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, छोटे-छोटे सब प्रोग्राम्स यानी फंक्शंस में अपने जो पूरा प्रोग्राम है उसको डिवाइड करते हैं ताकि वो अंडरस्टैंडेबल हो जाए, तो उसको हम बोलेंगे सब प्रोग्राम।
इसके बाद स्टेटमेंट का मैं अभी बताने वाला था। तो स्टेटमेंट में क्या है, जो हम इंस्ट्रक्शन देते हैं एक सी प्रोग्राम के अंदर, हम जितने भी इंस्ट्रक्शन देते हैं वो उनको हम बोलते हैं स्टेटमेंट। और जब हम एक स्टेटमेंट दे देते हैं, जैसे कि हम कई सारे इंस्ट्रक्शन देंगे एक प्रोग्राम के अंदर, ऐसे तो नहीं है कि हम एक ही स्टेटमेंट दे के अपना प्रोग्राम लिख देंगे, कई सारे स्टेटमेंट होते हैं। तो जैसे ही आपका एक स्टेटमेंट कंप्लीट होगा, आपको उसको बताने के लिए कि हाँ मेरा एक स्टेटमेंट कंप्लीट हो चुका है, आपको सेमी कॉलन का यूज़ करना होगा। ये सिंबल आप देख पा रहे होंगे। इसके बाद आता है रिटर्न स्टेटमेंट। रिटर्न स्टेटमेंट क्या होता है, जो हम फंक्शन लिखते हैं तो फंक्शन में हमेशा कुछ ना कुछ रिटर्न होता है, तो उसको हम बोलते हैं रिटर्न स्टेटमेंट। जब हम फंक्शन को पूरा एग्जीक्यूट कर लेंगे तो जो हमें आउटपुट रिटर्न होगा उसको बोलते हैं हम रिटर्न स्टेटमेंट। उस वाले इंस्ट्रक्शन को हम क्या बोलेंगे, रिटर्न स्टेटमेंट, जो कि एक रिटर्न कीवर्ड के साथ लिखा जाता है। ठीक है, तो ये तो हो गई बातें कि हमने अपने सी Programming के स्ट्रक्चर को समझ लिया। अब अगर आप जो है आईडीई डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस लिंक को फॉलो करेंगे, एकदम सेम टू सेम। आप इस लिंक को अपने ब्राउज़र में ओपन करके अपने जो है सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। आप डायरेक्ट उस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर जो है जो हम आईडीई यूज़ करने वाले हैं उसका जो नाम है वो क्या है, कोड ब्लॉक्स। कोड ब्लॉक्स पर हम Programming की प्रैक्टिस करेंगे, इसी का हम यूज़ करने वाले हैं अपने पूरे कोर्स में। तो आप इसे डाउनलोड कर लेंगे, बस डाउनलोड करके आपको इंस्टॉल करना है, कोई भी आपको एक्स्ट्रा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। डाउनलोड करके आप बस इसको इंस्टॉल कर लेंगे। इसके बाद अब हम यहाँ पर देखेंगे कि पहला सी प्रोग्राम कैसे लिखें, और जो कि होगा हमारा कि एक स्क्रीन पर हमें अपना नाम प्रिंट कराना है, तो उसके लिए हम एक प्रोग्राम लिखेंगे। तो चलते हैं अपने आईडीई की स्क्रीन पर और वहाँ पर देखते हैं कि हम किस तरीके से इस प्रोग्राम को लिखेंगे। और ये जो मैंने अभी स्ट्रक्चर समझाया है वहाँ पर अभी आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो हमारा जो ये आईडीई है सी Programming का, ये यहाँ पर हमने इंस्टॉल किया हुआ है कोड ब्लॉक्स के नाम से। तो हम जब इसको ओपन करेंगे तो इस तरीके से आपका ओपन होगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, फाइल वाले मेन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ न्यू वाले ऑप्शन में जाके आपको यहाँ पे फाइल पे क्लिक करना है। ठीक है, तो जैसे ही आप फाइल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सी और सी प्लस प्लस सोर्स दिख रहा होगा। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप क्लिक करके गो बटन पे दबाएंगे। तो गो बटन पे जाके आपको सेलेक्ट कर लेना है कि कौन सा आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो अभी हम सी Programming के लिए कर रहे हैं, तो यहाँ सी पे क्लिक करके आप नेक्स्ट करेंगे। और अब यहाँ पर आप ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करके अपने प्रोग्राम को जहाँ पे भी सेव करना चाहते हैं उस लोकेशन पे पहुँचेंगे और अपनी फ़ाइल का जो है नाम लिखेंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ पहला प्रोग्राम, तो यहाँ पे मैं लिखूँगा प्रोग्राम वन। ठीक है, जैसे ही मैं यहाँ पे प्रोग्राम वन लिखूँगा और सेव करूँगा तो ये फ़ाइल हमारी सेव हो जाएगी और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, इसको फिनिश कर देंगे। तो ये अब हमारा जो है एडिट करने के लिए पेज ओपन हो जाएगा। इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले लाइब्रेरी की जो कुछ हेडर फाइल्स हैं उनको हमें इंक्लूड करना है, ठीक है। तो उसको इंक्लूड करने के लिए मैं आपको बता चुका हूँ कि हैज़ का आप यूज़ करेंगे सिंबल का, और इसके बाद हम लिखेंगे इंक्लूड, आप इंक्लूड कीवर्ड का यूज़ करेंगे, और जो हेडर फाइल का नाम है वो आप एंगुलर ब्रैकेट में लिखेंगे, S T D I O dot H हम हेडर फाइल का यूज़ करने वाले हैं। इसके बाद दूसरी हेडर फाइल हम यूज़ करेंगे include, include conio dot H, ये कंसोल का इनपुट आउटपुट देखने के लिए। और ये जो दोनों लाइन है ये कोई स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है। तो इनके पीछे हमें ऐसे सेमी कॉलन लगाने की ऐसे ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अभी हम इंक्लूड कर रहे हैं, ये हमारे कोई स्टेटमेंट नहीं है। स्टेटमेंट हमारे फंक्शन के अंदर होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर हम जो है यूज़ करेंगे सेमी कॉलन का। इसके बाद अब हम लिखेंगे मेन फंक्शन। तो मेन फंक्शन हमने ये लिख दिया, उसके लिए हमें नाम लिखना होता है मेन, और ऐसे पैरेंथेसिस लगाने होते हैं। तो अब ये जो मेन फंक्शन है, मेन फंक्शन मैंने आपको बताया था कि कोई भी फंक्शन होता है तो उसको अगर हम लिखना चाहते हैं तो उसका जो ब्लॉक होता है वो करली ब्रेसेस से स्टार्ट होता है और करली ब्रेसेस से ही बंद होता है। इसके अंदर हमें यहाँ पर जो भी लिखना है वो लिखना होता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्रिंट एफ करेंगे, ठीक है। प्रिंट करने के लिए हम कौन सा फंक्शन यूज़ करते हैं, प्रिंट एफ फंक्शन यूज़ करते हैं। और अगर हमें कोई अल्फ़ाबेट वाली चीज़ प्रिंट करानी है जिसमें अल्फ़ाबेट्स आते हों, स्ट्रिंग होती है वो, तो उसको हम इन्वर्टेड कोट्स के अंदर लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपना नाम लिख दिया, आप लोग अपना अपना नाम प्रिंट करेंगे, ठीक है। तो मैंने ये नाम लिख दिया। इसके बाद अब ये एक स्टेटमेंट हो चुका है, तो अब ये एक स्टेटमेंट कंप्लीट हुआ तो मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, सेमी कॉलन। इसके बाद दूसरा स्टेटमेंट। अब मैंने ये भी बताया था कि जो फंक्शन होता है वो हमेशा कुछ ना कुछ रिटर्न करता है, ठीक है। अगर उसे कुछ भी नहीं रिटर्न कर रहा होगा तब भी वो इस तरीके से लिखेगा रिटर्न ज़ीरो। अगर वो कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा होगा तो उस केस में क्या लिखेगा, रिटर्न ज़ीरो। अगर वो कोई वैल्यू रिटर्न कर रहा है, कुछ और वेरिएबल रिटर्न कर रहा है, तो उसको हम यहाँ पे लिख देंगे। तो इसको बोलते हैं रिटर्न स्टेटमेंट। तो इसको भी हम जब कंप्लीट कर लेंगे तो सेमी कॉलन लगाएंगे। अब ये क्योंकि कुछ भी रिटर्न नहीं कर रहा है तो कुछ भी नहीं को हम अपनी सी Programming में वॉइड बोलते हैं, ठीक है। तो हमें जब फंक्शन लिखना होता है तो फंक्शन से पहले बताना पड़ता है कि जो रिटर्न किया जा रहा है इस फंक्शन में उसका डेटा टाइप क्या है। यानी कि अब इसमें कुछ भी रिटर्न नहीं किया जा रहा, तो यानी कि नल है ये, तो इसको हम कैसे लिखते हैं, वॉइड लिखते हैं। यानी कि जो एकदम ब्लैंक चीज़ें होती हैं उनको हम वॉइड लिखते हैं। अगर यहाँ पर कोई नंबर होता, अगर ये जैसे कि वन टू थ्री ऐसे कुछ रिटर्न कर रहा होता तो यहाँ पर आता इंट, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसका कनेक्शन यहाँ से बनाते हैं। इस वजह से मैंने ये चीज़ जो है बाद में लिखी, क्योंकि इसका जो कनेक्शन है वो रिटर्न स्टेटमेंट से है, ठीक है। जो चीज़ रिटर्न होगी, जैसी टाइप की चीज़ रिटर्न होगी वही टाइप यहाँ पे बताया जाएगा, ठीक है। ये डेटा टाइप होते हैं, अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। मैंने अभी के लिए बस इतना बता दिया कि इसका कनेक्शन यहाँ पर होता है। अब आपको ये चीज़ें बाद में पता चलेंगी कि कितने डेटा टाइप होते हैं, किस किस चीज़ के लिए क्या डेटा टाइप होता है, ये सारी चीज़ें हम बाद में जानेंगे। अभी हमारा जो मेन टारगेट है कि हमें स्क्रीन पर अपना नाम प्रिंट कराना है एक C Programming के थ्रू। तो ये हमने पूरा प्रोग्राम लिख दिया, इसमें मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी कि कौन सी चीज़ क्या-क्या है, और ये हमारा प्रोग्राम बन चुका है। हम इसे अब क्या करेंगे, कंट्रोल एस से सेव करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये ग्रीन कलर में रन बटन, यहाँ पर क्लिक करके आप इसको रन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हो हमारा जो आउटपुट है वो आ चुका है हेलो, और इसको रिटर्न करने में कितना टाइम लगा है, zero point one zero three second.